दिल्ली हो, एनसीआर हो, हरियाणा हो, बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो या फिर पहाड़ी राज्य की राजधानी देहरादून हो, इस बार भीषण गर्मी पड़ रही है और हर शहर में तापमान इतना ज्यादा है कि आम जनता का जीना मुश्किल हो गया है। सोमवार को तो ज्यादातर शहरों में तापमान 48 डिग्री temperature रहा। लेकिन चलिए मैं आपको आज ये बताने वाला हूं कि आपको राहत कब से मिलने वाली है, यानी कि बारिश कब से स्टार्ट होने वाली है। और दिल्ली के आसपास की हम बात करें तो 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास तापमान पहुंच गया था और गर्मी इतनी भीषण है कि मंगलवार को सुबह 10 बजे ही दिल्ली के अलग-अलग स्थानों पे तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर पहुंच गया था। सुबह से लेकर के शाम तक लोग घरों में दुबक गए थे क्योंकि लू के थपेड़े काफी तेज चल रहे थे। दोपहर के वक्त तो शहरों से लेकर गांव तक के सड़कें वीरान हो गई। ऐसे में हर किसी का सवाल है कि आखिर राहत वाली बारिश कब आएगी। पहाड़ की मैं बात करूं तो राजधानी देहरादून, वहां भी temperature 44 पहुंच गया है। पहले यह कहा जाता था कि देहरादून में जब थोड़ी भी गर्मी होती है तो बारिश हो जाती है, लेकिन इस बार बारिश देहरादून से भी रूठ गया है और वहां भी भीषण गर्मी पड़ रहा है। स्थानीय लोगों का मानना है कि ऐसा पहली बार हुआ है कि सारे रिकॉर्ड तोड़ करके temperature 44 डिग्री के आसपास देहरादून में पहुंच गया है। मानसून की मानसून की बात करें तो फिलहाल मानसून ठिठका हुआ है और यूपी तक पहुंचने में उसे अभी बहुत समय लगेगा। लेकिन मौसम विभाग ने खबर दी है कि बुधवार के शाम से कुछ राहत मिल सकती है। इसकी वजह यह है कि पश्चिमी विक्षोभ उत्तर पश्चिम भारत यानी कि दिल्ली एनसीआर, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल और पश्चिमी यूपी की तरफ मानसून बढ़ रहा है। इसके असर से हवाएं तेज हो सकती है और हल्की बारिश से मौसम बदल सकता है। इस बदलाव से बहुत ज्यादा राहत तो नहीं मिलेगी, लेकिन अभी चल रही भीषण लू से थोड़ा सा आराम आपको मिल जाएगा। मौसम विभाग का कहना है कि दिल्ली, यूपी, राजस्थान, हिमाचल, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा में 18 से 20 जून के दौरान मौसम बदलेगा और इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर की स्पीड से हवाएं चलेंगी, हल्की बारिश होगी। यही नहीं, इसके बाद अगले पांच दिनों तक 35 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवाएं चलेगी। फिलहाल पूर्वोत्तर भारत, उड़ीसा जैसे राज्यों में जमकर बारिश हो रही है। उड़ीसा में तो कई शहरों में बारिश इतनी हुई है कि ट्रैफिक भी नहीं चल पा रहा है। लेकिन बाकी राज्यों में गर्मी का कहर इतना है कि लोग घर से निकलने से पहले कई बार सोचते हैं, परंतु ज्यादा दिन की वक्त की बात नहीं है।
एक दो दिन के अंदर आपको गर्मी से राहत मिलने वाली है और आप आराम से रह पाएंगे।